Hello friends, my name is KAJAL और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UP DElEd second semester subject English, ठीक है, और आपका फर्स्ट लेसन है। और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे BILINGUAL APPROACH, यानी द्विभाषी दृष्टिकोण, यानी जो आपका BILINGUAL APPROACH है इसमें दो भाषा का प्रयोग किया जाता है, जो द्विभाषी होता है इसका अर्थ, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको बता दूं कि इसका सिंपल लैंग्वेज में इसको आप क्या कह सकते हैं। जैसे कि आपका जो ग्रामर मेथड होता है उसमें भी दो भाषा का प्रयोग किया जाता है, उसमें भी जैसे कि English होता है और हिंदी होता है। तो कोई English सेंटेंस होता है तो हिंदी में अनुवाद करते हैं और हिंदी रहता हो तो उसको English में। तो क्या इन दोनों में डिफरेंट है, तो चलिए बताते हैं। जैसे कि वो आपका होता है वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट, लेकिन जो आपका BILINGUAL APPROACH होता है वो ज़्यादा जो डिफ़िकल्ट वर्ड होता है इस पे ध्यान दिया जाता है, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं क्या डिफरेंट है। तो सबसे पहले तो जो आपका BILINGUAL APPROACH होता है इसमें आपका दो पॉइंट होता है। एक तो होता है टारगेट, ठीक है, आपका टारगेट क्या है, और दूसरा होता है आपका, और दूसरा होता है मदर टंग, यानी मदर टंग मतलब होता है मातृभाषा, ठीक है। टारगेट मतलब आपका क्या टारगेट है। तो इसमें जो आपका होता है कि आपको क्या सबसे ज़्यादा किस पे फोकस करना है ये इसमें डिस्कस करना होता है, ठीक है। आपका जो मातृभा जो मातृभाषा मदर टंग है और टारगेट को एक साथ जोड़ा जाता है, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए हम अगर ग्रामर मेथड की बात करें तो क्या होता है कि हम वैसे वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करते हैं। जैसे कि हम अगर कहेंगे कि he is a he is a elephant, ठीक है, तो हम ग्रामर मेथड में पूरा इसका ट्रांसलेट अनुवाद करेंगे। जैसे ही का मतलब क्या होता है वह, इसका मतलब क्या होता है है, एलिफेंट का मतलब हाथी। लेकिन आपको इसमें जो आपका होता है BILINGUAL APPROACH, BILINGUAL APPROACH, इसमें जो डिफ़िकल्ट वर्ड होता है इस पे ज़्यादा फोकस किया जाता है और वही वर्ड बताया जाता है। जैसे कि मैंने कहा he is a elephant, तो आप पूरा नहीं बताएंगे कि ही का अर्थ क्या है, इज़ का अर्थ क्या है। इसमें जो ज़्यादा टफ क्या है, क्योंकि छोटे से बालक को पढ़ाना है तो इसमें सबसे ज़्यादा ज़्यादा टफ रहेगा एलिफेंट, तो आप सीधे बता देंगे कि एलिफेंट मतलब होता है हाथी, ठीक। इसको मतलब पूर्ण तरीके से अनुवाद करके नहीं बताएंगे, जो उसका टारगेट जो आपको बताना है सिर्फ और सिर्फ वही बताएंगे और मदर टंग से रिलेट करके, ठीक। तो यही ये BILINGUAL APPROACH है। अब देखिए यहाँ क्या कह रहा है कि फर्स्ट आपका जो लाइन है method in which two language are used, मतलब जो आपका ये विधि है इसमें द्विभाषी यानी दो भाषा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है।
दूसरा पॉइंट कह रहा है कि combination of direct and grammar translation method, यानी कि जो आपका डायरेक्ट और ग्रामर अनुवाद विधि होता है, ये आपका जो BILINGUAL APPROACH है बीच का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आपका डायरेक्ट होता है और ग्रामर, तो आप अनुवाद भी करते हैं तो कॉम्बिनेशन उसमें भी क्या होता है, आप बताते हो कि कौन सा किसका अर्थ है। तो जो आपका ये बाइलिंगल होता है अप्रोच होता है, वो बीच का कॉम्बिनेशन, मतलब इन डायरेक्ट मेथड और ग्रामर, ग्रामर मेथड का वो बीच का कॉम्बिनेशन होता है, ठीक है। अगला आपका पॉइंट कह रहा है कि word to word translation not done. जैसे मैंने अभी बताया कि जो आपका BILINGUAL APPROACH होता है इसमें ज़रूरी नहीं है कि हर एक शब्द का आप अनुवाद करें, जो सबसे ज़्यादा टफ रहेगा उसी का आप अनुवाद करके और डायरेक्ट मदर टंग से आप उसको रिलेट करके और जितने भी बालक हैं उनको आप बताएंगे। तो इसमें आपको ध्यान रखना है कि word to word translation, translation नहीं करना है, ठीक है। और जो आपका ग्रामर मेथड होता है उसमें वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन यानी अनुवाद करना होता है, ठीक है, आपको पता भी है। अब कह रहा है कि mother tongue is used to clear the meaning, ठीक है। क्या मतलब है इसका कि अर्थ स्पष्ट करने के लिए मदर टंग का उपयोग किया जाता है। जैसे कि किसी भी अगर, अ, स्टूडेंट को समझ में नहीं आ रहा है कि, अ, मतलब मान लीजिए एलिफेंट, तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक बच्चा जानता है कि हाथी क्या है, ठीक, किसी में से कोई जानता है कि क्या और क्या नहीं। तो आप क्या बताओगे कि मदर टंग मातृभाषा से जोड़ोगे कि, अ, कई सारे जानवर होते हैं, जैसे कि बिल्ली होता है, डॉगी होता है, कुत्ता होता है, उसी में एक बड़ा सा जानवर आता है, ठीक है, उसमें होता है हाथी। तो ये आप मदर टंग से रिलेट करके आप इस BILINGUAL APPROACH के थ्रू पढ़ा सकते हो और समझा सकते हो। तो इसमें आप मदर टंग का प्रयोग कर सकते हो, किस लिए, तो मीनिंग को क्लियर करने के लिए, समझने के लिए। यहाँ कह रहा है mother tongue is use to clear the meaning, ठीक है। अगला पॉइंट कह रहा है कि rules of grammar are not taught separately, ठीक है। इसका मतलब क्या हो जाएगा, तो जो आपका होता है व्याकरण के नियमों को अलग से नहीं पढ़ाया जाता है। जो आपका ये BILINGUAL APPROACH होता है, जैसे कि ग्रामर मेथड से हम पढ़ते हैं तो हर एक नियम को हम पढ़ते हैं कि किस, आ, वाक्य किस सेंटेंस में कौन सा नियम होगा। लेकिन जो आपका ये BILINGUAL APPROACH होता है इसमें किसी भी मतलब कोई भी किसी भी नियम को अलग से नहीं पढ़ाया जाता है, साथ में ही इसको पढ़ाया जाता है। जैसे कह रहा है rules of grammar are not taught separately, मतलब इसको अलग से किसी भी ग्रामर के नियम रूल को अलग से नहीं पढ़ाया जाता है, ठीक है। अब देखिए थ्री पॉइंट इसमें, आ, कह रहा है कि बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे प्रेजेंटेशन, प्रैक्टिस और प्रोडक्ट, ठीक। तो आपके पास जो प्रस्तुति होनी चाहिए वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ताकि हर एक स्टूडेंट को बहुत ही आसानी के साथ समझ में आ जाए। और प्रैक्टिस भी ज़रूरी है, अभ्यास, ठीक है, जैसे हमने कल डिस्कस किया था। उसके बाद प्रोडक्ट, कुछ अच्छा सा उत्पाद होना चाहिए, वाक्य, सेंटेंस, ठीक है, ताकि उनको समझ में आ जाए। अगला क्या कह रहा है कि time, labour saved, accurate, less costly, मतलब कि इसमें जो आपका BILINGUAL APPROACH है इसमें ज़्यादा टाइम यानी ज़्यादा समय और श्रम की बचत होती है, प्लस सटीक, बहुत ही आसानी के साथ, और इसमें कोई भी, जैसे यहाँ लिखा है ना लेस कॉस्टली, कोई भी पैसा खर्च नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इसमें आपको किसी भी ऑब्जेक्ट यानी ज़रूरी नहीं है कि आप किसी भी चीज़ को इसमें दिखा के, बता के, पढ़ा के और मतलब बहुत ही विस्तार से आपको नहीं बताना है। सिंपली क्योंकि इसमें पहले ही बोल दे रहा है कि अगर किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि आप एकदम विस्तार से इसको समझाएंगे, आप मदर टंग के लैंग्वेज में समझा समझाएंगे तो वो आसानी से इसको समझ जाएंगे। तो इसलिए इसमें जैसे कि अगर मान लीजिए यहाँ कह रहा है कि ऑडियो विजुअल एड्स और not compulsory, मतलब ऑडियो विजुअल मतलब ये सब दिखाने की ज़रूरत नहीं है किसी भी, जैसे कोई भी वस्तु दिखाकर अगर पढ़ाया जाता है तो इसमें ये यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। तो ये इसमें समय की बचत होती है, प्लस पैसे खर्च नहीं होते हैं, ठीक है। तो ये आपका BILINGUAL APPROACH होता है, ठीक है। अब कह रहा है कि not need a trained teacher, मतलब ज़रूरी नहीं है कि प्रशिक्षित शिक्षक की ज़रूरत है, मतलब इसमें ये नहीं है कि आप कोई ट्रेंड टीचर से ही आप सीख सकेंगे, अदर व्यक्ति के साथ भी आप इस अप्रोच का यूज करके और आसानी के साथ, क्योंकि मदर टंग तो सिंपल है कि ज़रूरी नहीं है कि आप ट्रेंड टीचर के साथ सीखेंगे किसी भी वाक्य, किसी भी भाषा को, ठीक है। तो इसीलिए कह रहा है not need a trained teacher. फिर कह रहा है कि stress stress on speech practice, मतलब आप इस पर भाषण पर ज़्यादा तनाव रहता है। कह रहा है स्ट्रेस ऑन स्पीच प्रैक्टिस, ठीक है, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा भाषण आपको बताना होता है, ठीक है, कि कौन सा आपका, क्योंकि जो आपका टारगेट होता है उसी के अनुसार, तो इसलिए इस पर ज़्यादा भाषण पर आपको स्ट्रेस यानी तनाव होता है, ठीक। तो ये पूरा पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा BILINGUAL APPROACH क्या होता है। अब देखिए इसमें कुछ कमी भी है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए आपका BILINGUAL APPROACH है तो इसमें ना ही ज़्यादा कोई रोल, ना ही नियम को अपनाया जाता है, ठीक है, ना राइटिंग ना रीडिंग, कुछ भी इसमें अपनाया नहीं जाता है। इसमें क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ आपका जो टारगेट होता है वो आपका जो गोल होता है उसको प्राप्त करना है। तो इसलिए ये जो आपका BILINGUAL APPROACH है इसमें कुछ कमियां हैं जो एकदम शुद्ध नहीं रह जाती हैं, ठीक। कोई भी लैंग्वेज अगर कोई भी वाक्य को बोलते हो तो मदर टंग प्लस कोई भी द्विभाषी होता है तो उसमें रिलेट करेंगे तो वो शुद्ध नहीं रह जाता है। जैसे मान लीजिए ग्रामर होता है तो हर एक वर्ड का ट्रांसलेट करके और हम बहुत ही अच्छे से बताते हैं, ठीक। तो इसलिए ये आपका जो BILINGUAL APPROACH हो, अप्रोच होता है द्विभाषी होता है, ठीक है। और मदर टंग से रिलेट करके कोई भी वाक्य और जो सबसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट वर्ड होता है उस पर ध्यान दिया जाता है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से जाकर देख सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, take care and best of luck.